Hello and welcome back viewers. बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि अगर वो कलर विज़न test कराते हैं कहीं पर या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई किया है और उसमें अगर उनके कलर विज़न की जांच होती है तो वो कलर विज़न कितने डिस्टेंस से जांचा जाएगा, यानी उनकी आंखों की जो जांच है वो कितने डिस्टेंस से चेक की जाएगी और उनसे कलर चार्ट पढ़वाए जाएंगे। तो आज का वीडियो इसी पर है और हम आज इस वीडियो में ये जानेंगे कि अगर आपकी कलर विज़न की जांच होती है तो कितना एक आइडियल डिस्टेंस होता है और आपकी आंखों की जांच कितने डिस्टेंस से चेक की जा सकती है। आंखों की रीडिंग और राइटिंग के लिए जो आइडियल डिस्टेंस है वो है लगभग 15 इंचेस से लेकर 25 इंचेस के बीच में। तो इसीलिए कहा भी ये जाता है कि अगर आप कोई भी ऑब्जेक्ट पढ़ते हैं या फिर देखते हैं नज़दीक में या फिर कोई बुक पढ़ते हैं तो वो 15 से 25 इंच के बीच में होनी चाहिए। आमतौर पर जब हम किसी से पढ़ने की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि अगर कोई भी चीज़ पढ़े तो इस तरीके से पढ़ना चाहिए, हमें इतना नज़दीक नहीं रखना चाहिए, इतना दूर रखना चाहिए। तो अगर हम इतने डिस्टेंस की बात करते हैं तो ये लगभग हमारा 15 इंचेस के आसपास होता है। इसको हम ऐसे भी मेज़र कर सकते हैं कि जो हमारे पास ये एक बड़ा स्केल होता है, अगर हम ये ऑब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो 12 इंचेस का तो ये हमारा डिस्टेंस हो गया और जो ये स्पेस बचा है यहाँ पर ये भी लगभग 3 से 4 इंचेस का हो जाता है। तो अगर हम इसको मेज़र करेंगे तो ये लगभग वही 15 से 25 इंचेस का होता है। तो इसी प्रकार अगर कभी भी आपकी आँखों के कलर विज़न की जाँच होती है जो इस तरीके के चार्ट से अगर की जाती है तो इसमें जो आइडियल डिस्टेंस है वो भी इतना ही होता है, क्योंकि अगर कोई भी एग्जामिनर आपके सामने बैठा है वो आपको ये बुक देगा और आपको इतनी दूरी से इसको पढ़वाएगा। हर एक पिक्चर के लिए जो इसमें बनी हुई है, हर एक पिक्चर के लिए आपको 5 से 7 सेकंड का आपको समय दिया जाएगा कि 5 से 7 सेकंड में आप इसको फटाफट देखिए और इमीडिएट इसमें जो नंबर है उसे आपको तुरंत बताना है कि उसमें क्या है, ज़्यादा सोचना नहीं है। और एकदम से जो भी कलर उसमें दिखाई दे रहा है उस कलर को, जो बेस कलर दिख रहा है आपको, उस कलर में जो नंबर है उसको फटाफट डिटेक्ट करना है और तुरंत के तुरंत बताना है। इसमें 5 से 7 सेकंड का आपको समय मिलेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं होना है। जो भी कलर विज़न में जो भी चार्ट आपको दिए जाते हैं उसमें एक ही कलर से कुछ नंबर्स या पिक्चर्स होती हैं। जो भी आपको सही से आसानी से दिख रही है फटाफट उस नंबर को डिटेक्ट करें और फटाफट बताते जाएँ। तो जहाँ पर ये सवाल आपका है कि अगर कलर विज़न की जांच होती है तो उसमें एक आइडियल डिस्टेंस कितना होना चाहिए, तो 15 से 25 इंचेस के बीच में होना चाहिए, उससे अलग कुछ स्पेशल और नहीं है। हाँ, समय के हिसाब से बहुत कुछ चेंज हो सकता है, जैसे अब डिजिटल हर चीज़ आ गई है तो उसमें डिजिटल स्क्रीन्स पर भी आपको ये नंबर या फिर कुछ शेप्स या फिर कुछ पिक्चर्स जो कलर में होंगी, कुछ डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में, वो आपको दिखाई जा सकती हैं। तो उनका भी डिस्टेंस उसी के सापेक्ष होगा कि जिसे आप आसानी से देख पाएँ और आसानी से उसे पढ़ पाएँ। ऐसा नहीं है कि अगर इस तरीके के कंप्यूटर पे कभी आपको किसी चार्ट को दिखाया जाए या कुछ स्क्रीन पर इसके फ्लैश किया जाए कि आप यहाँ पर चार्ट को या फिर नंबर्स को पढ़ेंगे तो इतना दूर बिठा दिया जाए कि आप स्क्रीन पर उस चीज़ को क्लियर ना देख पाएँ। ऐसा नहीं होगा। अगर स्क्रीन पर है तो स्क्रीन पर भी जो आइडल दूरी होनी चाहिए उसी हिसाब से आप जितना दूरी से उसको क्लियर देख सकते हैं उस हिसाब से आपकी जांच होगी। ठीक है, तो जहाँ तक डिस्टेंस की बात है तो आमतौर पर इसी तरीके के चार्ट से ही आंखों की जांच की जाती है जो इस तरीके के होते हैं, और उनका आइडल डिस्टेंस 16 से 25 इंचेस होता है। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। अगर आपके जीवन में कभी भी आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यही ध्यान रखना है कि जो भी आपकी जाँच होगी वो 16 से 25 इंचेस के बीच में होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप स्माइलिंग, बाय बाय।